हेलो दोस्तों, आज हम लाए हैं लाल आलू की है दम आलू। अब देखिए, इसके लिए मैंने आधा किलो ये लाल आलू ले लिए हैं। अब इनको मैं साफ़ कर लूँगी। अब साफ़ करने के बाद मैं पानी में इसको धुलने के बाद देखिए, अब मैंने सब धुल लिए हैं, साफ़ कर लिए हैं। अब मैंने एक कढ़ाई ले ली है, इसमें थोड़ा सा मैंने तेल लगा लिया है। अब मैं इनको फ्राई कर लूँगी। अब मैंने ढक्कन से मैं ढक दिए, अच्छे से हमारे भून गए हैं ये आलू। अब देखिए मैं तब तक ठंडा कर लेती हूँ इनके लिए। अब मैंने उसी कढ़ाई में दो प्याज ले लिए हैं, इनको मैंने मोटा मोटा काट लिया है क्योंकि हमें ग्राइंडर में पीसना है। और दो मैंने हरी मिर्च इसको भी मैंने काट के डाल दी है और आठ दस कली लहसुन की और चार पाँच काजू। और इसमें मैंने दो साबुत मिर्च डाल दी है लाल वाली और दो तीन मैंने इसमें लौंग डाल दी है और दो इलायची, हरी इलायची है, अब मैं सबको चला लूँगी क्योंकि हम इसकी ग्रेवी तैयार करेंगे। क्योंकि इसी तरह ग्रेवी बनाएँगे तो बहुत टेस्टी बनती है सब्ज़ी। अब इसमें थोड़ा सा मैंने टीस्पून मैंने जीरा डाल दिया है। अब इसमें मैंने दो टमाटर ले लिए हैं, इसको भी इसमें मिक्स कर लूँगी। अब हम इनको एक ग्राइंडर में पीस लेंगे हम। हमारे सही हो गए हैं। अब मैं सबको अच्छे से बारीक करके पीस लूँगी। देखिए हमारा, ये हमारा ग्रेवी भी तैयार हो गई है। अब हम चलते हैं इनके लिए फॉक से हम इनके होल कर लेते हैं, क्योंकि इसमें हम जो ग्रेवी मसाला हम बनाएँगे जो अंदर तक पहुँच जाए और बहुत अच्छे आलू बने हैं इससे। इसमें मैंने चार चम्मच तेल लगा के इसमें दालचीनी, लौंग, काली मिर्च डाल दी है और इसी में मैंने एक कटोरी हरी मटर डाल दी है। अब हल्के से इनको फ्राई कर लूँगी। अब आलू भी उसी में मैंने रोस्ट किए थे, वो भी इसमें मैं डाल दूँगी। अब इसमें सब में मिक्स करने के बाद में जो हमने अभी ग्रेवी तैयार की है ना, वो भी हम इसमें डाल देंगे। अब अच्छे से सबको मिक्स कर लेंगे लाल आलू को और मटर को। और देखिए, अब इसमें मैं डाल देती हूँ थोड़ा सा पानी। अब पानी डालने के बाद में अब मैं इसमें डाल देती हूँ आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच में ये लाल मिर्च पिसी हुई और इसमें नमक नमक आप स्वाद अनुसार डाल सकते हो। और इसी में मैं थोड़ा सा गरम मसाला डाल दूँगी। अब देखिए, अब मैं सबको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब मैं थोड़ा सा इसमें पानी डाल दूँगी। इसमें मैंने एक कटोरी पानी डाल दिया है। अब देखिए हमारे आलू बनने वाले हैं, मैंने चला के देख लिए हैं ये। आप देखिए अभी थोड़ा सा पानी इसमें और है। अब मैं थोड़ी देर और ढक के रख दूँगी। आप देखिए हमारे तैयार हो गए हैं ये दम आलू और बहुत ही टेस्टी बनेंगे। अब देखिए हमारे तैयार हैं और अच्छे लगे हो ना, प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना मेरे चैनल को। थैंक्स.